राजस्थान के बाबा एक बार फिर से गुस्से में हैं। गुस्से की वजह है उनकी साख पर सवाल, उनकी प्रतिष्ठा पर दाव और उनके खुद के कमिटमेंट को पूरा करने का दबाव। सही भी है, बाबा का उपनामकरण जिस विश्वास के साथ हुआ और जिस आत्मविश्वास के साथ वे काम करते हैं उसे सीधे ठेस पहुंची है। पूरा सीन है दौसा लोकसभा के बस्सी विधानसभा का। यहाँ के खोरी गांव में बाबा के नाम से मशहूर डॉक्टर kirodi lal meena ने kanhaiya lal meena के समर्थन में चुनावी सभा बुलाई, लेकिन चुनावी सभा में गिनती के लोग देखकर बाबा भड़क उठे। बाबा चिल्लाए, तिल मिलाए और कहा, हो गया भाषण। डॉक्टर kirodi lal meena काफ़ी हतोत्साहित नजर आए और अपने कार्यकर्ताओं से चिल्ला चिल्ला कर हिसाब मांगने लगे कि कौन कितने आदमी बुला कर लाया है। अब इस सीन को देखने के बाद दौसा लोकसभा सीट बीजेपी के लिए आसान तो नजर नहीं आ रही है। यहां बीजेपी के kanhaiya lal meena के सामने कांग्रेस के murari lal meena डटकर मुकाबला कर रहे हैं। दोनों ही दलों की ओर से खूब जोर आजमाइश है। यही नहीं, कई दिग्गजों की साख दांव पर लगती नजर आ रही है। सबसे पहले बात करते हैं sachin pilot की, जिनके परिवार ने बड़ा सियासी सफर दौसा लोकसभा सीट से ही तय किया है। sachin pilot को अपनी प्रतिष्ठा का मुद्दा बनाकर जमकर murari lal meena के पक्ष में वे प्रचार कर रहे हैं। दूसरी ओर पीएम मोदी को भी दौसा में कुछ झोल नजर आ रहा था, हालात टाइट नजर आ रहे थे। ऐसे में उन्हें kanhaiya lal meena के पक्ष में यहाँ रोड शो करना पड़ा। यही नहीं, इस दौरान उन्हें लीक से हटकर आरक्षण जैसे मुद्दों पर बयान जारी करने पड़े। मोदी ने एसटी बाहुल्य इस सीट पर लोगों से वादा किया कि ना तो संविधान में बदलाव होगा और ना ही आरक्षण खत्म होगा। कांग्रेस के तकरीबन सभी बड़े नेता दौसा लोकसभा सीट पर एकजुट नजर आ रहे हैं। murari lal meena के पक्ष में माहौल भी जमकर बनता नजर आ रहा है। हालांकि पीएम मोदी के रोड शो के बाद सीन थोड़ा बदला बदला सा है, लेकिन इन, इन नेताओं के साथ ही दौसा लोकसभा सीट से डॉक्टर kirodi lal meena की साख जुड़ी है। वे मौजूदा भजनलाल सरकार में कृषि मंत्री भी हैं और क्षेत्र के मीणा समाज में बाबा का एक मुश्त दबदबा है। किसान नेता की छवि है। डॉक्टर किरोड़ी अक्सर अपने अखड़ अंदाज के लिए जाने जाते हैं। कई बार अपनी ही सरकार के खिलाफ में विरोध में उतर जाते हैं। इसीलिए मीणा समाज के जन नेता के तौर पर भी उन्हें देखा जाता है। गाहे बगाहे किसी भी पुलिस अधिकारी, नेता और अपने ही कार्यकर्ताओं से तक उलझ जाते हैं, गुस्से में तमतमा जाते हैं। पहले kanhaiya lal meena को टिकट मिलने से थोड़े खफा चल रहे थे बीजेपी से। अब बीजेपी हाईकमान की ओर से मिले इशारे पर kanhaiya lal meena को जिताने में जोर लगा रहे हैं। तो अब दौसा लोकसभा सीट भले ही हाईकमान के दबाव में ही सही, लेकिन डॉक्टर kirodi lal meena की प्रतिष्ठा का सवाल बन गई है।
बीजेपी ने भी डॉक्टर किरोड़ी के कंधे पर ही कन्हैया की जीत का दारोमदार रख दिया है। बीजेपी kanhaiya lal meena के पक्ष में जोर शोर से प्रचार में kirodi lal meena जुट गए हैं, लेकिन इसी बीच बस्सी विधानसभा के खोरी गांव में जो सभा, जो चुनावी सभा आयोजित हुई, उसमें बाबा गुस्सा कर बैठे। चुनावी सभा में गिनती के लोग नजर आए और खुद किरोड़ी सभा में खड़े होकर लोगों को गिनने लगे। किरोड़ी की रैली में भी लोगों ने, लोगों में जोश नजर नहीं आया। वे बोले, हो गया मेरा भाषण, अब अपने अपने घर जाइए। जिनको जिम्मेदारी दी थी उनसे बाबा ने हिसाब किताब भी मांगा। अब इस सीन के बाद लगने लगा है कि डॉक्टर किरोड़ी जैसे नेता दौसा लोकसभा सीट पर बड़ा प्रेशर महसूस कर रहे हैं। राजस्थान की 25 सीटों में से दौसा को हॉट सीट माना जाता है, प्रदेश की राजधानी के करीब भी है। अब सवाल यह है कि बाबा के नाम पर भी अगर भीड़ नहीं जुट पा रही तो kanhaiya lal meena का क्या होगा, जो यहाँ से बीजेपी के प्रत्याशी हैं। अब डॉक्टर किरोड़ी पर kanhaiya lal meena को जिताने का ऊपर से भी दबाव है और साथ ही वे यह भी कह चुके हैं कि अगर kanhaiya lal meena हारे तो वे अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे देंगे। इसलिए अगर kanhaiya lal meena नहीं जीत पाए तो डॉक्टर किरोड़ी असहज हो जाएंगे। फिलहाल दीजिए इजाज़त, जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।